तुस्त फिडियों में बात करेंगे पॉंट फिडा के फिडा कोईन के प्राइज हो में के बारे में इंट्री लेवल अपडेटेट लेवल और आने वाले दिरों में के टागेट्स करेंगे अबराल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में उससे पहले जो नए इंवेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको प्रोपर गाइडेंस प्रपस रडी शेयर की जासे के क्रिप् इस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और हमारे टेलिग्राम चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी 0.337 पर भी कोईंट रेट कर रहा 3.317 का लोग इसकोई ने आज बनाया डेली का चार्ट उपन करें तो जहां पर अप्रेल मंथ और मेम मंथ मे इसकोई ने 0.2326 तक का लोग बनाया था वहां से रिसेंटल एक अच्छा का सा ब्रेकाउट देखने को मिला 0.48 तक का लेवल इसकोई ने हिट किया अल्मोस्ट 80% से ज्यादा का ब्रेकाउट था और वहां पर हमने जो हमारे पिछले वीडियो जे पिछले और लेटेस्ट व और वहां से अच्छा ब्रेकाउट हुआ, क्विक बाउंस पेक था जहां आमने बहुत अच्छा 70-80% तक का प्रॉफिट जनरेट किया उसके बाद में यहां जब यह ब्रेकाउट होना था उस ताइम पर भी हमने 5 जून को यहने के लेटेस्ट भी 6 दे एगो इसकोई में 0. 0.31 की एंट्री सजेस की थी जहां पर आपने उस दिन एंट्री लिए और एंट्री लेके सेम डे इसमें ब्रिक आउट हुआ तो और अच्छा पॉफिट अपने जनरेट किया उसके बाद अपडेटेट लेवल भी हमने इस कोई में शेर किये थे तो जब जब इस कोई में प पॉफिट जनरेट किया है वो कमेंड करके जरूर बताएं किस टाइप से हमारे वीडियो आपके लिए हैलप फुल रहते हैं अब यह का टेक्निकली बात के 0.34 पर यह कोई ट्रेट कर रहा है डेली में इस कोई ने 0.29 वाले सपोर्ट लेवल को मेंटेन किया हुआ है जिससे उपर पिछले 4-5 दिनों से इस कोई ने डेली क्लोजिंग की है उपर के तरफ 0.35 इमीडियेट रेसेंस लेवल है जो की प्रिविएसली सपोर्ट था लेकिन अभी इसके लिए रेसेंस फिस करने को मिल रहा है जिससे ही 35 को करेगा वापिस से 40 से उपर हमें प्राइस देखन को मिलेगी वीकली का चार्ट ओपन है यहां पर अगर देखें तो बीजविस में अच्छे कहा से ब्रेक आउट हमने देखें यहां इसकोई ने वन यूश्टी से उपर ट्राइ किया था यहां अगर बात के तो तो 22 के इंड में अच्छे ब्रेक आउट थे और यहां भी 0.13 सी वाले लोबेस्ट एरिया से अच्छी रिकवरी 7.2 तक देखने को मिली थी वीकली में 0.29 वाला जो लेबल है वो सकॉइन के लिए भी सपोर्ट है तो डेली में और वीकली में दोनों में सकॉइन के लिए 0.29 वाला सपोर्ट लेबल है पिछले वीक की क्लोजिंग 36 के लेकिन महां से एक वाल रिजेक्ट हुआ अब इंट्री की बात करें 0.337 पर इंट्रीट करें 0.335 पर आपको इंट्री लेनी यह आपका फस्ट इंट्री पॉइंट रहेगा जहां पर आपको 70% पार्ट से इंट्री लेनी जो भी अमौट आप इसको अनमें लागाना चाहत इसके 70% पार्ट से 0.335 पर आपको बाइलिमेंट लागा देनी हैं सेकंड लेवल रहेगा 0.30 जहां तक थोड़ी बहुत फ्लक्षिशन अगर होती है बीटी सी यहां से बाउंस बेक नहीं करता है थोड़ी स्टेबिटी या फिर पिछले 7-8 दिनों से मार्केट में अच्छ कर सकता है हलाकि 29 को सपोर्ट भी है तो वहां तक पॉसिबिटी रहेगी 70-30 के रिश्यों बाइ करना है यहां से क्विक मोमेंट में 0.40 से उपर ट्राइ करेगा जहां पर आपका क्विक और फास टागेट 0.42 जहां आपको 60% परसल आउट करना है सगंड टागेट रहेगा 0. 0.45 जहां पर बागी 40% इस टाइब से 60-40 के रिश्यों में 4-2 और 4-5 पर सेल करना है जो शोट टम वाले हैं जो थोड़ा सा फेट कर सकते हैं at least 4-6 वीक तक का वह 0.48 तक का टागेट रहेंगे जहां पर आपको 100% पार्ट सल आउट करना है ऐसे भी कुछ नय इन्वेस्टर ट्रेडर है जिन्होंने रिसेंट ब्रेक आउट में ऊपर वाले लेवल पर इस कोईन को बाई कर लिया या फिर यह प्रीवेस ब्रेक आउट था इसमें बाई किये हुए है रिकवरी का बेट कर रहे हैं वह बाइंग पैस पर से लिमिट लगा करके रिकवरी पर फोकस करें और ऐसे जितने भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज्यादा नोलेज एक्सपेंस नहीं है हमारी प्रीमियम मेंबर्सिप में जरूर इन्रोल करें वहाँ पर आपको प्रोपर गाइडेंस प्रपस रडी शेयर की जाएगे क्रिप्टो क्वारी दिस्किप्शन में मिल जाएगी बाकि आप बाइवसेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें आपर हम को में पाइस एडवाइस नहीं दे रहें वीडियो से पर दस देहें ताकि आपको अबराल कोई से लेटेर नोलेज उसके वीडियो अच्छा लगा है ल